नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, हाल ही में एक ऐसी सर्वे रिपोर्ट आई है जिसने चीनी सरकार को और चीनी प्रशासन को बुरी तरीके से हिलाकर रख दिया है, क्योंकि इस रिपोर्ट के अनुसार चीन का जो सुपर प्लान है जिसके तहत चीन अमेरिका को हटाकर 2028 तक दुनिया की नंबर वन अर्थव्यवस्था बनना चाहता है और दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक महाशक्ति बनना चाहता है, वो नहीं हो पाएगा। वहीं ये रिपोर्ट भारत के लिए किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इस रिपोर्ट के आधार पर सारे अर्थशास्त्री ये कह रहे हैं कि जितना खजाना चीन की बाल्टी से छलकेगा वो भारत की बाल्टी में गिरता रहेगा, यानी कि चीन जितना गिरता चला जाएगा भारत उतना ही उठता चला जाएगा। इसीलिए इसे भारत के लिए भी एक गोल्डन चांस कहा जा रहा है। और इस वीडियो में मैं आपको ये रिपोर्ट बहुत ही डिटेल से और आसान भाषा में बताने जा रहा हूं, तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, स्क्रीन पर आप देखिए, ब्लूमबर्ग की आज ही रिपोर्ट आई है जिसमें बताया गया है कि चीन के अंदर जितने भी यूरोपियन कंपनियां हैं या यूरोपियन कंपनियों की जितनी भी फैक्ट्रियां हैं, उनमें से एक चौथाई कंपनियां इस समय चीन से बाहर निकलने जा रही हैं। ये बहुत बड़ा नंबर है। बताया जा रहा है कि इस साल के अंत तक तेईस परसेंट ऐसी यूरोपियन कंपनियां चीन से बाहर आ जाएंगी। लेकिन ये तो एक शुरुआत है, मैंने आपको सिर्फ बताई है यूरोपियन कंपनियां। कहा यह जा रहा है कि अमेरिकन कंपनियां तो आधे से भी ज्यादा मात्रा में चीन से बाहर निकलने जा रही हैं, क्योंकि उन्हें खतरा है कि भविष्य में चीन अमेरिका का टकराव बढ़ेगा, उनके लिए चीन के अंदर सामान बनाकर उसे एक्सपोर्ट करना मुश्किल होता चला जाएगा और इसीलिए वो तेजी से चीनी मार्केट से बाहर निकलना शुरू हो चुकी हैं। और साथ ही चीन के जो पड़ोसी देश हैं, भारत, वियतनाम, इंडोनेशिया, इन देशों के अंदर ढूंढ रही हैं कि कौन से देश के अंदर हम अपनी फैक्ट्रियों को शिफ्ट करें, अपनी कंपनियों को शिफ्ट करें। लेकिन बात यहीं तक सीमित नहीं है। दरअसल स्क्रीन पर आप देखिए, बीबीसी ने भी एक रिपोर्ट आज छापी है जिसमें बताया है कि चीन के अंदर से विदेशी निवेशकों का निकलना बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ा है और विदेशी निवेशक भारी मात्रा में चीनी मार्केट से कैश निकाल रहे हैं, अपना जो इन्वेस्टमेंट था उसे बेचकर चीन से भाग रहे हैं। लेकिन सिर्फ चीन से नहीं भाग रहे हैं, दरअसल चीनी कंपनियों की सफलता का सबसे बड़ा राज ये माना जाता है कि चीनी कंपनियों ने तेजी से अमरीकी शेयर मार्केट में अपने आप को लिस्ट किया, वहां अपने शेयर बेचे और अमरीकी निवेशकों से वहां से पैसा खींचा। फिर उसकी बदौलत चीनी कंपनियां आज इतनी ताकतवर हो पाई हैं। लेकिन पिछले दो महीनों में ये ट्रेंड देखा जा रहा है कि अमेरिका में एक डर है निवेशकों के बीच कि अमेरिका आने वाले एक दो साल के अंदर कभी भी सभी चीनी कंपनियों को अमरीकी शेयर बाजार में बैन कर सकता है, उन्हें डीलिस्ट कर सकता है। और अगर अब से डेढ़ साल बाद डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति दोबारा बनते हैं तो ये बात तो निश्चित तौर पर होगी कि डोनाल्ड ट्रंप ये बात खुले तौर पर कह चुके हैं।
ऐसे में अमेरिकी निवेशकों में ये डर है कि उनका पैसा अचानक से ख़त्म ना हो जाए, इसलिए वो तेज़ी से चीनी कंपनियों के शेयर बेच रहे हैं और अपना पैसा वापस निकाल रहे हैं। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है चार्ली मंगर का। दरअसल जो बर्कशायर हाथवे है, जो दुनिया की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी मानी जाती है, और इसी के चेयरमैन हैं वॉरेन बफेट, जिसे आप जानते भी होंगे। तो इसी के जो वाइस प्रेसिडेंट है चार्ली मंगर, इन्होंने हाल ही में अलीबाबा, जो एक चाइनीज कंपनी है, भारी मात्रा में उसके शेयर बेच दिए हैं। और इससे अमेरिका में चीनी कंपनियों को लेकर डर और फैल गया है, क्योंकि जो ये बड़े निवेशक होते हैं ना, इनके कॉन्टैक्ट जरूर होते हैं सरकार में। आने वाले भविष्य के फैसले के बारे में इन्हें भनक पहले ही लग जाती है और इसीलिए चीनी कंपनियों की दुर्गति और बढ़ गई है अमेरिका के अंदर। वहीं ये जो पूरा माहौल तैयार हुआ है, ये भारत के लिए किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि चीन के अंदर से जो फैक्ट्रियां बाहर आ रही हैं ना, उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि पहले तो चीन में कोरोना का लॉकडाउन जारी है महीनों से, सारी फैक्ट्रियां बंद पड़ी हैं। उसके बाद वहाँ पर भारी सूखा पड़ा, फिर वहाँ पर बाढ़ आ गई और अब वहाँ पर टोर्नेडो यानी कि चक्रवाती तूफान भी आ गया है। ऐसे में वहाँ पर भारी नुकसान हो रहा है। इसके अलावा ये डर भी है कि भविष्य में अमेरिका चीन का टकराव बढ़ेगा तो चीन में व्यापार करना संभव नहीं हो पाएगा, इसीलिए ये पहले ही चीन से बाहर आ रही हैं। और यही माहौल भारत के लिए एक बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ है, क्योंकि भारत अगर इन कंपनियों को तेज़ी से अट्रैक्ट कर पाता है तो भारत एक बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बन जाएगा। और देखिए, भारत ये कर सकता है, क्योंकि अब से एक डेढ़ साल पहले जब कोरोना वायरस की वजह से बहुत सारी कंपनियां चीन से बाहर आई थी, तब भी भारत ने बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों को भारत में लगवा दिया था। और उसकी वजह से ही मैंने आपको एक महीने पहले रिपोर्ट भी दी थी कि भारत का एक्सपोर्ट तेज़ी से बढ़ा है। एक बार फिर से लहर ये आ रही है, भारत को इस लहर को कैपिटलाइज करना होगा। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.